और कानपूर से आ रही है जहां मामुली विवाद के बाद बीच सड़क पर मारपीट हुई है दो यूखों में जम कर मारपीट हुई है मारपीट का वीडियो सीसी टीवी में कैद हो गया है चकेरित अनक्षेत्र के छबेला पुर्वा का ये मामुला बताय जा रहा है जहां मामुली विवाद के बाद बीच सड़क पर मारपीट देखने को मिले दो यूखों में जम कर मारपीट हुई है मारपीट का वीडियो सीसी टीवी में कैद हो गया है चकेरित अनक्षेत्र के छबेले पुर्वा का ये मामुला बताय जा रहा है मामुली विवाद के चलते दो यूखों में जम कर मारपीट देखने को मिली है मारपीट का वीडियो सीसी टीवी में कैद हो गया है चकेरित अनक्षेत्र के छबेले पुर्वा का ये मामुला बताय जा रहा है पस्बीरों में आप देख सकते हैं किस तरह से जो यूख आपस में मारपीट करते नजर आ रहे हैं और अगली बड़ी खबर मथुरा से आ रही है जहां डिप्टी सीम केशो परसाद मौरी ने बाके विहारी के दर्शन किये हैं बाके विहारी के दर्शन किये हैं केशो परसाद मौरी ने एक दिवसी दौरे पर हैं डिप्टी सीम आकुर मा के विहारी को डिप्टी सीम ने जूला भी जूलाया है तीन सो से अधिक सीट के साथ बनेगी भाजपा सरकार ऐसा कहना है डिप्टी सीम केशो परसाद मौरी ने जूला भी सम्मिलन हो रहे हैं वे सब फ्लॉप हैं आज मत्वरा पर एक दिवसी दौरे पर हैं डिप्टी सीम केशो परसाद मौरी आप देख सकते हैं बाग के विहारी दर्शन करने पहुंचे बाग के विहारी मंदिर की तस्वीरे हैं जहां डिप्टी सीम केशो परसाद मौरी उनके दर्शन करने पहुंचे एक दिवसी दोरे पर हैं ग्रिप्टी सीम केश्व परसाद मौरे साथी साथ उन्होंने बहुजान समाज पार्टी पर निशाना भी साधा अगली बड़ी खबर लखनौस